आनंद दुबे तो सीटों का बंटवारा आपकी बढ़त तो बनी हुई है पर सीटों का बंटवारा कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा? असल खेल अभी वो तय करेगा कि आंकड़े यही रहते हैं या इसमें कुछ और फेरबदल होता है।
<clears throat> संदीप भाई नमस्ते। सबसे पहले तो आपके सी वोटर्स के और ABP के सर्वे को सम्मानपूर्वक बधाई देता हूँ। बहुत ही सटीक सर्वे आपने दिखाया है। 2019 में एनडीए को 41 सीटें मिली थी, जो इस समय दिसंबर के महीने में घटकर 21 आ गई हैं। तो मैं नहीं समझता कि भारतीय जनता पार्टी रिपीट होने वाली है या उनकी सरकार या उनकी बहुत बड़ी संख्या आने वाली है। इससे स्पष्ट है कि नहीं, ऐसा नहीं हो रहा। दूसरी बात कि भारतीय जनता पार्टी के पास अपना खुद का एक वोट बैंक है। 27 प्रतिशत वोट बैंक 2019 में भारतीय जनता पार्टी को मिला था, 21 प्रतिशत के करीब शिवसेना रही। दोनों ने मिलकर एक बहुत अच्छी 41 सीटें जीती। लेकिन अब कहानी बदल गई है। भारतीय जनता पार्टी के पास उनके 27 प्रतिशत वोट होंगे, अगर वो ऐसा मानते हैं कि भाई हमें हमें कमजोरी नहीं हो सकता है, उनके हों, लेकिन उनके जो ये दो सहयोगी हैं, एनसीपी और शिवसेना कथित, इनके पास वोट नहीं है संदीप भाई, और इसकी मार भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पर होगी और इसका फायदा कांग्रेस पार्टी, शिवसेना और शरद पवार साहब की एनसीपी को होना तय है। तो एक प्रकार से ये तो आज दिसंबर का आपका सर्वे है, मार्च तक देखिएगा, क्योंकि दो बड़ी घटनाएँ घटने वाली हैं।
हम्म।
एक, विधायकों के अपात्रता का प्रश्न चिन्ह अभी खड़ा है जो 12 जनवरी से पहले आ जाएगा।
हम्म। हाँ।
उसके बाद देखिएगा कि जो एकनाथ शिंदे जी की शिवसेना है और अजीत पवार जी की जो पार्टी है उसमें किस प्रकार भगदड़ मचेगी। एक बात। दूसरी बात, एक बहुत बड़ा आंदोलन चल रहा है मराठा आरक्षण का। कई बार मनोज जरांगे पाटिल जी ने अल्टीमेटम दिया, लेकिन सरकार कोई ध्यान नहीं दे रही है। उनका भी बहुत बड़ा आंदोलन चल रहा है, बहुत बड़ा एक संख्या है मराठाओं का, हमारे भाई बहनों का।
वो तो दोधारी तलवार भी है ना। ये मराठा आंदोलन पिछड़ों को किस तरह से ला, ला, लामबंदी कर देगा इसलिए सब संभल संभल कर बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, सुनिए सुनिए संदीप भाई, नहीं वो ठीक है, वो बोल रहे हो, लेकिन हम समझते हैं कि इसका एनडीए को नुकसान होना तय है। जितना एनडीए को नुकसान होगा उतना महाविकास आघाड़ी और इंडिया गठबंधन को फायदा होगा। और मैं आपको दावे के साथ बड़ी जिम्मेदारी, अदब और विनम्रता से कहता हूं कि जब मार्च का सर्वे आप दिखाएँगे तो 38 और 10 का आंकड़ा जरूर आएगा। 38 इंडिया गठबंधन, 10 एनडीए गठबंधन। हाँ, देखिए, हम बाकियों की तरह नहीं है कि इनके पास एक भी नहीं आएगा, हम तो 48 के 48 सीटें।
शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगी?
ये मेरा अधिकार तो नहीं है कि टेलीविजन चैनल पर बैठकर मैं बयान दूं, लेकिन 23 सीटें हम 2019 में लड़े थे, उसमें से 18 हम जीते थे। तो स्वाभाविक सी बात है कि जो जितना लड़ता है, जितना जीतता है, उसकी भागीदारी भी उतनी होती है।
अट्ठारह में से तेरह तो चले गए एकनाथ शिंदे के साथ।
हमारा हाई कमान बैठकर निर्णय लेता है, पार्लियामेंट्री बोर्ड होती है।
नहीं, अट्ठारह में से तेरह तो एकनाथ शिंदे के साथ चले गए।
सर, वो शरीर लेके गए हैं।
अच्छा।
18 में से 13 जो शरीर लेके गए हैं उनके साथ जनता नहीं है, विचारधारा नहीं है। शरीर के जाने से क्या होता है? आत्मा तो हमारे पास है। जिस प्रकार नगर सेवक जा रहे हैं, एमपी एमएलए जा रहे हैं, वो पार्टी नहीं होते। हम तो यही चुनाव आयोग से कहते थे कि महाराज आप पार्टी को ऐसे मत देखिए।
वो पार्टी नहीं होते, पर सीटों का बंटवारा एक बड़ा पेंच है। पर उसके अलावा अभय दुबे जो बात अभी दुबे कह रहे थे और वो सही भी कह रहे हैं, ये दो जो चीजें हैं, एक तो विधायकों की अपात्रता और मराठा आंदोलन, वो क्या इन आंकड़ों को घुमा भी सकता है आने वाले दिनों में?
हम्म। जी। देखिए, अभी चीज़ें बिल्कुल अनिश्चित हैं। जैसे कि अभी चर्चा हो रही थी, प्रदीप जी कह रहे थे, यशवंत जी कह रहे थे, अभी चीज़ें अनिश्चित हैं।
हम्म
जब तक सीटों के ठीक से बंटवारे ना हों, अभी ये भी नहीं ठीक से पता है कि जो जनाधार गए हैं उन जनाधारों का किससे जुड़ाव होगा और किससे अलगाव होगा, वो कहाँ पे किस मुकाम पर।
हम्म नहीं, एक तस्वीर तो दिखती है कि ये कमजोर कड़ी साबित हो रहे हैं एनसीपी अजित पवार गुट।
नहीं, एक तस्वीर दिखती है। देखिए, जो तस्वीर जो तस्वीर दिखती है उसकी रीडिंग मेरी थोड़ी अलग है।
हाँ।
मेरा कहना है कि जहां जहां पर गैर भाजपा शक्तियों का एक गठजोड़ बना हुआ है, भले ही उनमें सीटों का बंटवारा अभी ना हुआ हो, वो बंटवारा होने के लिए भी जल्दी भी है, है?
हम्म हम्म पर मुकम्मल एक गठबंधन जहां है।
तो वहां पर हाँ मुकम्मल एक गठबंधन बना हुआ है, है?
हाँ।
वहां पर वो एनडीए को करारी टक्कर दे रहा है और मोटे तौर पर आगे भी दिखाई पड़ता है।
हाँ।
आप बिहार को देख लीजिए, बिहार में एक महागठबंधन बना हुआ है, हाँ वो आगे, वो आगे है, हाँ आगे, अब कितना आगे क्या आगे ये चर्चा हो सकती है, लेकिन वो आगे है।
हाँ। और वो आगे है, वहां पर इंडिया आगे एनडीए से, पर आगे है।
महाराष्ट्र में गठबंधन बना हुआ है, वो आगे है। पंजाब में गठबंधन नहीं है, है? उत्तर प्रदेश में गठबंधन नहीं है, बहुत सी जगहों में गठबंधन नहीं है।
हम्म
गठबंधन बनने की संभावना है लेकिन गठबंधन नहीं है। इसलिए यशवंत जी कितना भी सर्वे कर ले गठबंधन नहीं होगा तो वो तो जैसी स्थिति है पार्टियों की उसी हिसाब से वो दिखाएंगे।
अब इसी में तीन राज्यों की बात कर लेते हैं, उत्तर प्रदेश का और उत्तर भारत का हाल हम आठ बजे दिखाएंगे, पूरी तस्वीर भी दिखाएंगे।
जी
लेकिन ये अपने आप में दिलचस्प है क्या पूर्वी भारत, पश्चिमी भारत और दक्षिणी भारत की तीन सीटों में एनडीए और इंडिया बराबर पर हैं।
देखिए, इस सर्वे की जो सबसे बड़ी खूबसूरती यही है, ये सर्वे जिस जो अभी ऊपर आंकड़ा दिखाया जा रहा है, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठजोड़ और इंडिया गठबंधन दोनों बिल्कुल बराबर बराबर खड़े हुए हैं, दोनों बराबर टक्कर आ रही है।
हम्म और पूर्वी भारत में एनडीए ने, इन, इंडिया ने ठीक ठाक प्रदर्शन करती हुई दिखाई दे रही है।
और जो उत्तर भारत है, जी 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 वो तो सब सर्वे के आंकड़े दो दिन से चल ही रहे हैं।
हाँ।
और जो उत्तर भारत है, जो भारतीय जनता पार्टी का ज़्यादा बड़ा कैचमेंट एरिया है, बहुत ही शक्तिशाली है भारतीय जनता पार्टी वहाँ पर। जब वहाँ के आंकड़े इसमें जोड़े जाएंगे तो वहाँ भारतीय जनता पार्टी तेजी के साथ रॉकेट की तरह आगे निकलते हुए दिखाई पड़ेगी।
हम्म
तो ये स्थिति है। अब ये भाजपा के लिए भी है कि भाजपा जब 2014 से लगातार,
ये किसके लिए अच्छी खबर है, इंडिया के लिए कि एनडीए के लिए?
नहीं, मेरा मानना है कि ये भारतीय जनता पार्टी के लिए, ये भारतीय राजनीति में चुनावी राजनीति का एक स्टेटस को है कि भारतीय जनता पार्टी का जो जो प्रभाव क्षेत्र है, जो कैचमेंट एरिया है, उसके सामाजिक जनाधार को अभी भी गैर भाजपा शक्तियां उस, उसको डिकोड करने या उसको वेधने की शक्ति नहीं कर पाई है।
और हिंदी भाषी इलाकों में मज़बूत पकड़ है, ये सीधा कह सकते हैं हम।
बहुत ज़बरदस्त पकड़ है और उसका जो जनाधार है बहुत ही विस्तृत है, टिकाऊ है। पिछले दस साल से उसके अंदर कोई इधर उधर नहीं हुआ है। पिछले उत्तर प्रदेश में जो 2022 का चुनाव था उसमें बहुत इस तरह की चर्चाएँ होती थीं, सारी चर्चाएँ गलत साबित हुई और भारतीय जनता पार्टी वहाँ बहुत ही मजबूत आधार पर खड़ी हुई है। अभी तक जो गैर भाजपा शक्तियाँ हैं ऐसा ना कुछ कर पाई हैं, ना दिखा पाई हैं, ना इस तरह का कोई संकेत है कि वहाँ पे वो भाजपा के जनाधार को हिला पाएंगी।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।